हाय फ्रेंड्स, मैं हूं kalpna. स्वागत है आपका हमारे channel Kalpana all in one पर। आज मैं आपको चंदन से फेस पैक बनाकर दिखा रही हूं। चंदन को आप किस तरीके से अपने कील मुहासे दूर करने के लिए यूज कर सकते हैं, आज इस वीडियो में इस बारे में बात करेंगे। साथ ही बात करेंगे आप चंदन का पैक किस तरीके से अपने डार्क सर्कल पर अप्लाई कर सकते हैं और कुछ ही दिनों में डार्क सर्कल से छुटकारा पा सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को।
यहाँ पर हम चंदन का ये पैक ले रहे हैं। मैं ये चंदन यूज़ कर रही हूँ, उसमें ये प्रॉपर प्योर चंदन है और इसका जो खुशबू है, इसकी खुशबू बहुत अच्छी है। साथ ही चंदन यूज़ करने से कील मुहासे बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। यहाँ पे मैं दो चम्मच चंदन ले रही हूँ और इसके साथ मैं इसमें मिक्स करूँगी हल्दी पाउडर। हल्दी का मैं यहाँ अम्बा हल्दी यूज़ कर रही हूँ, इसको हम मैंगो हल्दी बोलते हैं। इसको मैं यूज़ करूँगी और पंद्रह से बीस मिनट आप इसको लगाएंगे तो आपको कील मुहासों से छुटकारा मिल जाएगा। आपका चेहरा और आपके चेहरे की चमक बहुत अच्छी हो जाएगी, आपकी स्किन मुलायम हो जाएगी, साथ ही आपके कील मुहासे धीरे धीरे बिल्कुल ख़त्म होने लग जाएंगे। इस तरीके से इसको मिक्स करना है। के अंदर मैं थोड़ा सा गुलाब जल मिक्स कर रही हूँ। आप कोई भी ब्रांड ले सकते हैं, मैं यहाँ अल्प गुडनेस का यूज़ कर रही हूँ। महिलाएं अपना फेस को खूबसूरत बनाने के लिए चंदन पाउडर का यूज़ करती हैं, साथ ही हल्दी भी यूज़ करती हैं। चंदन का तेल भी इस्तेमाल किया जाता है अपनी स्किन को ग्लोइंग और सो सॉफ्ट बनाने के लिए। त्वचा से जुड़ी बहुत सारी समस्या का समाधान मिल जाता है चंदन के पैक से। अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी इसको। मैंने वैसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, आप उतना गुलाब जल ले सकते हैं जितना ये मिक्स हो जाए। सर्कल के लिए पैक बना रही हूँ, इसमें हम यूज़ करेंगे चंदन का थोड़ा सा हम पाउडर ले लेंगे और इसमें हम सिर्फ गुलाब जल मिक्स करेंगे। और इसको आप मिक्स करने के बाद अपने डार्क सर्कल पर अप्लाई करते हैं अगर हफ्ते में दो से तीन बार, तो बहुत फ़र्क पड़ता है। ये लकड़ी बहुत ही खुशबूदार होती है। पुराने समय में बहुत से उपचारों के लिए इसका प्रयोग किया जाता था। अब हमारा आईज़ के लिए पैक तैयार है, दूसरा हमारा फेस का पैक तैयार है। तो चलिए अब इसको मैं आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ। फेस पर इसी तरीके से इसको अप्लाई करना है। जब आप इसको अप्लाई करेंगे हफ्ते में दो से तीन बार तो आपके कील मुहासे धीरे धीरे ठीक होने लगेंगे, साथ ही चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो आ जाएगा, आपकी खूबसूरती को बहुत ही निखार देती है। साथ ही चंदन का जो पैक है ये आपको झाइयों से दूर रखता है, आपकी झाइयाँ मिटाता है और आपको एंटी एजिंग का काम करता है। साथ ही आपके कलर को, आपका जो निखार है, आपका जो कॉम्प्लेक्शन है उसको भी थोड़ा लाइट करता है। मैं आइज़ पर आपको अप्लाई करके दिखा रही हूँ। ऐसे हम एक कॉटन बॉल ले लेंगे और इसके बाद इसमें हम डिप करेंगे पैक में और कॉटन से हम हल्के हाथ से अपने आइज़ पर इसको अप्लाई करेंगे।
आप चाहें तो वैसे हाथ से भी लगा सकते हैं, बट आप इस इस तरीके से लगाएंगे तो इजी रहेगा। और आप कोशिश करें कि आपको इसके बाद आंखें बंद करके रखनी है। अभी मैं अप्लाई करके दिखा रही हूँ, उसके बाद थोड़ी देर आंखें मैं बंद करूँगी। अप्लाई कर लिया है। अब इसको मैं कम से कम पंद्रह मिनट तक इसको अपने फेस पर लगे रहने दूंगी और उसके बाद मैं नॉर्मल पानी से वॉश करूंगी। सूख गया है तो चलिए मैं धो लेती हूँ।
कर लिया है। जब आप इसको पैक को लगाएंगे तो आपका फेस वैसे ही बहुत ठंडक देगा। गर्मियों में चंदन का फेस पैक लगाना बहुत अच्छा होता है, आपकी स्किन को ठंडक भी पहुंचती है, साथ ही आपकी स्किन बहुत ज़्यादा साफ और क्लियर भी रहती है। जब आप आंखों पे चंदन का ये पैक अप्लाई करेंगे तो आपको एडवाइस यही है कि आप आंखें थोड़ी देर बंद करके बैठें, नहीं तो आपको चंदन का जो पैक है वो आपकी आंखों में भी जा सकता है। तो आपको थोड़ी देर आपकी आईज बंद करनी है, उसके ऊपर से आपको यहाँ पर और इस पोर्शन पर आईज का पैक लगाना है। अगर आपको लगता है कि आपकी आंखों में पैक गया है तो आप हल्का सा बर्फ लगा सकते हैं या रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। वैसे कोई नुकसान नहीं होगा और बहुत अच्छा आपको फील होगा, क्योंकि अभी मैंने यूज़ किया था तो मुझे थोड़ा सा ऐसा लगा कि मेरी आंख में गया है तो मैं पानी से वॉश करके आई हूँ। ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं आपके साथ वही वीडियो शेयर करती हूँ जो मैं खुद से यूज़ करती हूँ और आपको बता सकती हूँ कि हाँ मुझे क्या फील हुआ है या मुझे कैसा लग रहा है। तो अभी जो मैंने पैक लगाया उससे मेरी आंखों को बहुत ठंडक मिली है, बहुत अच्छा महसूस हो रहा है आंखों में और साथ ही फेस को बहुत अच्छा महसूस होता है। आपके फेस पर एक टाइटनिंग आ जाती है, आपके फेस को एकदम साफ कर देता है चंदन का फेस पैक। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं। साथ ही वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, एफ बी पर, इंस्टा पर, व्हाट्सएप पर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और जुड़े रहें kalpna all in one के साथ।